हेलो दोस्तों आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत श्वागत है आज मैंने बनाया है यह बहुत ही आसान तरीके से बनाया है इसे बनना बहुत ही आसान है यह चुटकियों में बनके तयार हो जाता है अगर आप मेरे पूरी वीडियो देखेंगी तो यह एक फंदे से लेकर औ इसमें मैंने डोरमेट बनाया है कलिया भी बनाई है देखिए चुटकियों में इसलिए बना लेंगे आप कि आप सीख गई अपने मन में और आपने बनाना शुरू कर दिया तो यह समझो बन गया क्योंकि जो सीख जाते हैं किसी भी चीज को तो बहुत आशानी से बन जाती है तो देखिए कितना सुन्दर लग रहा है आप इस डोरमेट को जरूर बनाए और चलिए एक वार मैं भी आपको बना कर दिखाती हूँ इस डोरमेट को बहुत आशान तरीके से तो चलो बनाना इस्टार्ट करते हैं तो आज देखिए मैं आपके पास जो भी कलर बच्चे जाएगी इसमें ज्यादा टाइम ही नहीं लगता है और बहुत ही आशानी से बन जाती है देखिए सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले हम एक यानि कोई भी कलर ले लो आप उसी मैं से चलो इससे ही बना लेते हैं यह मैंने नोट लागा ली अब इसमें हम 16 फंदे डालेंगे एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारह बारह तेरह चोदह पंद्रह और यह 16 मैंने यह 16 फंदे डाल लिए हैं अब क्या करेंगे तो देखिए अब क्या करेंगे इसमें मैंने 18 फंदे डाल लिए हैं अब एक फंदे से यानि एक रो हम बना लेंगे इस तरीके से बहुत सुंदर डिजान आएगी मगर आपको अभी तुझे साधा दीखेगा कि मैं आसानी से बन जाती है यह तो साधा डूर्मेट है मगर इसकी डिजान बहुत सुंदर आएगी आपको पता भी ने चलेगा कि कैसे यह बन गया न्यू टिजान का डूर्मेट अब यहां से इस तरीके से एक रो लगा ली मैंनी अब क्या करेंगे अगर आपकी पट्टी यानि छोटी है तो इसे हम ऐसे जूंट करेंगे एक भी नोट नहीं लगेगी इसमें और बहुत ही आसानी से जूंट हो जाएगी देखिए देखिए इधर की साइट में मैंने कुछ भी ने किया सिर्फ दो पंदे छोड़ दिये हैं दो पंदे छोड़ देंगे यहां से दागी को अपनी तरफ लेंगे फिर से बनाना शुरू करेंगे तो ऐसे ही दो दो पंदे छोड़ते हुए हम अपनी कली को कम्प्लीट कर लेते हैं पहले फिर मैं आपको देखाते हुँ इस तरीके से दो दो फंदे छोड़ते हुए अपनी कली को कम्प्लीट करते हैं तो देखिए यहां से मैंने यह वाली कली यानि यह पट्टे कट करके मैंने दूसरा कली लगा लिया है और यहीं से अपनी दूसरी कली बनाना स्टार्ट कर दिया है देखो इसी तरीके से हम बाकी कलर चेंज करते जाएंगे अपने और अपनी कलीयों को बनाते जाएंगे ऐसे ही हम थोड़ी सी कली बना लेते हैं धो-चार फिर मैं आपको बताती हूँ क्या करना है तो उससे पहले हम ऐसे ही तो दो-दो छोड़ते हुए कली बनाएंगे अभी मैंने आपको बताया था जैसे ही, और देखिए ध्यान से, इसी तरीके से उल्टी तरफ से ही अपना color change करेंगे यानि उल्टी तरफ से ही color change करेंगे और सीधी तरफ से नहीं करेंगे तो ये सारे हम फंदों को इस तरीके से एक color से बना कर देखिए सभी फंदों को मैंने एक साथ बना लिया है और देखो दो दो करके छोड़ेते अब सभी फंदे मैंने बना लिये तो एक रो अब हम यहां से इस तरीके से सीधी लगाएंगे और फिर दो दो फंदे करते हैं छोड़ते हुए अपनी कली को द्वारा से बनाना इस्टाइट करेंगे एक रो लगाकर इधर की साथ से और फिर से दो दो फंदे चोड़ते हुए अपने कली को बनाते जाएंगे और इसमें कुछ भी नहीं करना है साधा बनाना है बस दो दो फंदे चोड़ते हुए देखिए बस इतनी ये मैंने देखो पूरी रो लगा ली है और देखिए अब ये मेरी दूसरी कली बना इस्टार्ट हो गई तो इसी तरीके से और बना लेते हैं फिर मैं आपको बताती हूँ क्या करना है तो देखिए मैंने इसमें चार कली बनाई है एक दो तीन चार अब यहीं से हम अपने ये कलीओं को बंद कर देंगे तार देंगे देखिए मैंने इस दवल फंदा लिया और बना दिया फिर से दवल लिया और देखिए फिर से बना दिया तो इसी तरीके से हम अपने सभी फंदाओं को बंद कर देंगे दवल करते जाएंगे और बंद करते जाएंगे देखिए आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो जल्दी बना लेंगे अगर आदी देखेंगे तो आपकी समझ में नहीं आएगा कि कैसे बनाया है ये डूर्मेट बहुत सुन्दर है बनने के बाद में बहुत सुन्दर लगता है तो देखिए मैंने ये अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें रमा चवान की चैनल को और वीडियो को लाइक करें दूस्त को सेर करें कमेंट करें तो इस तरीके से देखिए ऐसे सभी फंदों को बंद करेंगे देखिए मैंने सभी फंदों को बंद कर दिया है और एक फंदा बचा है अभी तो इसे भी हम बंद कर देंगे देखिए तो मैंने सभी फंदों को बंद कर दिया है अब क्या करेंगे तो देखिए धागे को कट करेंगे यहां से और इस मैंसे इसको निकालते हुए नोट लगाएंगे ऐसे ही जैसे यह मैंने चार कलियां बनाई है ऐसे ही एक इसी तरीके से एक चार कलियां का जिब्बा और बनाएगे तो देखिए बना लेते हैं फिल मैं आपको बताते हैं तो देखिए मैंने चार कलियां का एक और जिब्बा बना लिया है आपको दिखिरा होगा तो अब क्या करेंगे देखो क्या करेंगे मैं आपको बताती हूँ तो देखिए अब इनके लिए हमें जिब्बा बनाने हैं जिब्बा कैसे बनाएंगे मैं आपको बताती हूँ देखिए एक नोट लगाएंगे एक नोट लगा ली मैंने आप चाहे तो डवल भी लगा सकते हैं वाट ये एक नोट से भी बहुत अच्छा टबा आता है अब यहां से इस तरीके से सलाई के उपर से देखो एक फंदा बढ़ाया फिर से बनाएंगे ऐसे देखिए मैंने दो फंदे बढ़ाये ये देखिए चार फंदे बढ़ गए देखिए मैंने चार फंदे बढ़ा लिये ये पांच फंदे हो गए अब इसका कलर चैंज करेंगे कलर चैंज इस तरीके से अंगोठी से दबाएंगे और ऐसे फंदा बढ़ाते हुए करेंगे दो फंदे बढ़ गए तेन फंदे चार पांच और देखिए ये छे फंदे हो गए आपको दीख रहे होंगे ऐसे ही चाहे दूसरा कलर चैंज करें चाहे ना करें मगर इसी तरीके से फंदे बढ़ाते जाएंगे देखिए मैंने ये इस तरीके से बनाया है आपको दीख रहा होगा तो इसी तरीके से हम अपने दो-दो सिलाई इस वाले कलर की बनाएंगे और अपना बड़ा सा चिप्बा बना लेते हैं फिर मैं आपको दिखाती हैं देखिए तो मैंने इतने फंदे वड़ाए हैं इसमें मैं आपको बता देती हूं कितने फंदे एक दो तीन छह साथ और रो इसमें यानि चौबीस फंदे हैं अब क्या करेंगे देखो ध्यान से देखना इसी रोपए से मैंने ये जवल फंदे लिए आपको दिख रहे होंगे यहां से इस तरीके से एक फंदा मैंने कम किया और बनाते जाएंगे पट्टी अरट तूट में जाती है तो इस तरीके से जूंट कर लेते हैं साथ ही साथ उसे बनाते जाते हैं देखिए अब क्या करेंगे देखो ध्यान से देखना इधर की साथ से भी हम एक फंदा कम करेंगे और फिर से बनाना शुरू करेंगे तो ऐसे ही एक एक फंदा बनाते जाएंगे दोनों तरफ से और बनाते जाएंगे तो पहले फंदा गठा लेती हैं फिर मैं आपको बताती हूं क्या करना है तो दोनों तरफ से फंदा गठाते हुए मैं आपको बाद में दिखा तो देखिए मैंने सभी फंदा को एक एक करके देखो दोनों तरफ से कम कर दिया है आपको दिख रहा होगा अब क्या करेंगे थोड़े से फंदे बाकी हैं तो मैं आपको बना कर दिखा रही हूं यह यहां से इस तरीके देखो मैंने जवल फंदे लिए और कम कर दिया और फिर से बना लेंगे सभी को बनाएंगे अब यहां से देखो इदर की साथ से दो फंदे लेंगे यह देखिए और बना देंगे देखिए फिर से दो लेंगे और बना देंगे यह तीन फंदे बचे इदर की साथ से देखिए दो लेंगे और बना देंगे अब एक साथ दोनों को लेंगे और बना देंगे देखिए यहीं से अपने धागे को कट कर देंगे और इसमें से निकाल के खीच देंगे इसे भी इसे इसमें नौट लगा देंगे एक और देंगे देखिए मैंने नौट लगा दी है अब दोनों को कट करेंगे थोड़ा थोड़ा सा और से भी कट कर देंगे तो देखिए मैंने दूसरा भी इसी तरीके से सेम बनाया है यह मैंने जो डिबबे बनाई है अब क्या करेंगे देखना देखो तो देखिए मेरे पास यह सुई है अब मैं आपको इसी से सिल्के दिखाओंगी तो उससे पहले हम सभी टिबबों को उल्चा करेंगे इस तरीके से देखिए मैंने उल्चा कर लिया है तो अब मैं आपको शिल्के दिखाते हूं यहां से सिल लेंगे कर दो अ कि अ तो देखिए इसी तरीके से हमें अपने डॉर्मेट के सिलाई कर ली है नौट लगाएंगे धागे को कट कर देते हैं तो देखिए ये मेरा डॉर्मेट पूरी तरह दे सिल्के तयार है देखिए इसी तरीके से बहुत ही जल्दी ये डॉर्मेट बन जाता है तो ये मेरा डॉर्मेट बनके और सिल्के पूरी तरह से तयार है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्पां के ताथ सेयर करें, कमेंट करें, तो अगली वीडियो के साथ में लेंग तक तक के लिए बाए